जिला एवं सत्र न्यायाधीश बालोद की तरफ से एक सीधी भर्ती का विज्ञापन प्रकाशित किया गया है। दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं zeroperiod. आज हम लोग इसी पर बात करेंगे। ये जो विज्ञापन है ये बालोद दिनांक 13/11/2024, मतलब 13 तारीख की डेट पर ये विज्ञापन प्रकाशित किया गया है और इसमें आवेदन करने की अंतिम तिथि 7 दिसंबर है। संध्या 5 बजे तक आपका आवेदन पहुंच जाए। आवेदन भेजने का जो तरीका है वो केवल स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से है, तो ध्यान रखें इसमें किसी तरह का कोई ऑनलाइन प्रोविज़न नहीं है। आपको अपना आवेदन पोस्टल माध्यम से ही भेजना है और उस पर भी इन्होंने दो ही ऑप्शन दिए हैं, रजिस्टर्ड पोस्ट या स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड पोस्ट। आपको कुरियर का भी यूज़ नहीं करना है, तो इस बात को ध्यान रखा करें, क्योंकि आवेदन भेजने के माध्यम को जो यदि कोई संस्था उल्लेखित कर देती है तो हमें फिर उसको रिस्ट्रिक्ट होकर के मानना पड़ता है। आगे हम पदों के बारे में बात कर लें तो इसमें वाहन चालक के दो पद आए हैं और इसमें एक पद OBCs के लिए है और एक पद अनरिजर्व्ड है, मुक्त है। थोड़ा डिटेलिंग मैं आपके लिए पढ़ दूं। कार्यालय प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश बालोद की स्थापना हेतु वाहन चालक के रिक्त पदों की सीधी भर्ती के लिए भारतीय नागरिकों से निर्धारित प्रारूप में आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। इसमें वाहन चालक के दो पद हैं, एक पद अन्य पिछड़ा वर्ग का है, एक पद अनारक्षित है। अनुसूचित जनजाति का और अनुसूचित जाति का कोई पद इसमें उल्लेखित नहीं किया गया है अलग से। इसमें यह लिखा है, लेकिन पदों की संख्या परिवर्तनीय है, मतलब संख्या में कमी या बढ़ोतरी दोनों हो सकती है। इसके लिए वेतनमान आपको L4 का मैट्रिक्स दे रहा है 19,500 रुपये की बेसिक से 62,000 रुपये तक का। योग्यता की जहां तक बात करें तो 8वीं पास मांगा गया है योग्यता, और इसके अलावा आपको हल्के मोटर वाहन यानी कि LMV और कमर्शियल वाहन के लाइसेंस का धारण करता होना ज़रूरी है, मतलब आपके पास एक वैलिड LMV licence होना ज़रूरी है। अनुभवी एवं वाहन मैकेनिकों को प्राथमिकता दी जाएगी, मतलब जो मैकेनिक का भी काम जानते हो और अनुभवी ड्राइवर हों उनको प्राथमिकता मिलेगी। अभ्यर्थी को स्वस्थ होना ज़रूरी है और साथ ही साथ आपको छत्तीसगढ़ी बोली यानी कि स्थानीय भाषा का ज्ञान होना आवश्यक है। ये दो तीन चीज़ें हैं जो इसके साथ लगी हुई हैं। आयु सीमा की बात करूं तो 18 से 30 की लिमिट बताई गई है और chhattisgarh के मूल निवासियों के लिए ये 40 साल तक छूट मिलेगा। सारे छूट मिलाकर के अगर आप किसी वर्ग से बिलोंग करते हैं तो भी 45 वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए।
आवेदन पत्र कैसे भेजेंगे उसकी एक पूरी प्रक्रिया है। वैसे मैं ये पूरा notification आपके सुविधा के लिए एक लिंक के माध्यम से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ, तो आप डिटेलिंग पढ़ भी पाएंगे और इसमें जो आवेदन पत्र का प्रारूप है उसे इस्तेमाल भी कर पाएंगे। एक प्रारूप में आपको प्रस्तुत करना है अपना आवेदन, जो मैं नीचे आपको लिंक में बता रहा हूँ, और उसमें आवेदन पत्र भेजते समय वाहन चालक के पद पर नियुक्ति हेतु आवेदन पत्र ऊपर में लिफाफे के ऊपर लिखा हो, जिस बंद लिफाफे में आप भेजेंगे उसके ऊपर ये शब्द लिखे हुए होने चाहिए। ये पता है कार्यालय प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश बालोद, जिला बालोद, chhattisgarh. और केवल वे ही आवेदन पत्र स्वीकार किए जाएंगे जो स्पीड पोस्ट या रजिस्टर्ड डाक के माध्यम से भेजे गए हों और 7/12/2024 शाम 5 बजे तक प्राप्त हो चुके हों। 7 दिसंबर 24 संध्या 5 बजे के बाद प्राप्त होने वाले आवेदन पत्रों पर विचार नहीं किया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूं तो वाहन चालक के लिए लिखित परीक्षा का आयोजन होगा और इसमें सीधा कौशल परीक्षा, अगर 10 गुना से कम आवेदन प्राप्त होते हैं तो फिर सीधे स्किल टेस्ट लिया जाएगा, अगर ज़्यादा प्राप्त होते हैं तब लिखित परीक्षा का आयोजन किया जाएगा। ये एक स्वतंत्र प्रतियोगिता परीक्षा होगी। 30 अंकों का एक प्रश्न पत्र होगा, उसी के साथ आंसर शीट भी होगा। ये 30 पूरे के पूरे MCQ होंगे, यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, बहुविकल्पी होंगे। हर प्रश्न एक अंक का होगा। 4 विकल्प यानी कि 4 ऑप्शन आपको मिलेंगे और उसमें से सही विकल्प को आपको चुनना पड़ेगा। बाकी निर्देश प्रश्न पत्र में दिए रहेंगे, आपको उसको पढ़ना होगा, समझना होगा। अब ये 30 प्रश्नों का जो सेट होगा उसमें मेंटल एबिलिटी यानी कि मानसिक योग्यता, सामान्य ज्ञान जनरल नॉलेज, सामान्य गणित मैथमेटिक्स न्यूमेरिकल एबिलिटी और समसामयिक विषय एवं मोटर यान से संबंधित जानकारी, इस पर आधारित एक प्रश्न पत्र होगा। 30 मिनट की अवधि में आपको इसको हल करना होगा। किसी भी तरह का कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, ऋणात्मक मूल्यांकन का प्रावधान नहीं है। प्रावीण्य सूची वर्गवार श्रेणीवार तैयार की जाएगी। अगर अंतिम क्रमांक पर एक समान अंक वाले हैं तो कौशल परीक्षा के लिए आमंत्रित किया जाएगा सभी को। ये जो लिखित परीक्षा है ये केवल स्क्रूटनिंग के लिए है। इसका प्राप्तांक की गणना प्रावीण्यता या चयन सूची तैयार करते समय नहीं की जाएगी। ध्यान रखें, ये स्क्रूटनिंग का ही केवल एक प्रोसेस है। आपका जो सिलेक्शन बेसिस होगा वो कौशल परीक्षा यानी कि स्किल टेस्ट होगा। उसमें जो अंक आपको मिलेंगे उसी के आधार पर प्रावीण्यता सूची तैयार की जाएगी। और अगर लिखित परीक्षा आयोजित नहीं होता है तो उस स्थिति में भर्ती समिति का निर्णय मान्य होगा।
कौशल परीक्षा में अभ्यर्थियों के शारीरिक एवं बौद्धिक क्षमता एवं वाहन चालक के संबंध में परीक्षण लिया जाएगा, जो 50 अंक का होगा। जब आपके आवेदन पत्र न्यायालय को प्राप्त हो जाएंगे तो उनकी स्क्रूटनिंग होगी और उसके बाद एलिजिबल और नॉन इनएलिजिबल दोनों तरह के पात्र और अपात्र दोनों तरह के आवेदकों की सूची का प्रकाशन किया जाएगा। तो आप बालोद जिले के ई कोर्ट, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट की वेबसाइट को देखते रहें, अवलोकन करते रहें, वहां पर अपडेट्स आते जाएंगे। फिर उसके बाद परीक्षा के लिए निर्धारित तिथि पर प्रवेश पत्र प्रोफार्मा को स्वयं भरकर परीक्षा के लिए आपको उपस्थित होना है, अलग से प्रवेश पत्र नहीं भेजा जाएगा। और अब सबसे महत्वपूर्ण भाग, ये आवेदन पत्र का प्रारूप जो मैं आपको दिखाना चाह रहा था, यहाँ पर आपको अपना फोटो लगाना है, फिर नीचे आपको पूरी डिटेल भरनी है। डिटेल्स फिलअप कर लेने के बाद आपको इसके साथ इंक्लोजर्स लगाने, रोजगार कार्यालय का नाम पता भी लिखना है। ये इंक्लोजर्स आपको लगाने हैं और आप जो भी इंक्लोजर लगाएंगे उसको सीरियल वाइज ऐसा लगा लें, डेट लिखें और जगह का नाम लिखें, हस्ताक्षर करें, मोबाइल नंबर लिखें, Email का एड्रेस लिखें और एक अंडरटेकिंग नीचे लिख करके साइन कर दें। तो ये कुल मिलाकर के सारी चीज़ें इसमें कवर अप हो जाती हैं। ये प्रवेश पत्र का प्रारूप है, इसमें आपको अपना फोटो लगाना है और फिर ये वाहन चालक के लिए नियुक्ति पत्र हेतु नियुक्ति के लिए प्रवेश पत्र है ये, तो इसमें आपका नंबर आ जाएगा और फिर आप इसको एडमिट कार्ड की तरह यूज़ करेंगे। तो मित्रों, ये थी पूरी जानकारी जो वाहन चालक के संबंध में बालोद जिला न्यायालय की तरफ से प्रकाशित की गई है। इस विज्ञापन में जितनी बातें हमने आपको बताई हैं वो पूरा का पूरा एक Notification PDF में उपलब्ध है। ये Notification PDF आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक में मिल जाएगा। जब आप उस लिंक को क्लिक करेंगे तब आप उस PDF तक पहुंचेंगे और वहां से आपको ये जो आवेदन पत्र का प्रारूप मैंने आपको दिखाया है और ये प्रवेश पत्र का जो प्रारूप दिखाया है ये आपको वहां पर उपलब्ध मिलेगा। आप उसका प्रिंट आउट ले लें और उसको भर करके आवेदन पत्र में बाकी दस्तावेजों को अटैच कर लेने के बाद सब कुछ करके एक एनवलप में डाल दें, एनवलप के ऊपर लिख दें वाहन चालक के लिए आवेदन, और जो पता बताया गया है उस पते पर लिख करके रजिस्टर्ड डाक या स्पीड पोस्ट, ध्यान रखें स्पीड पोस्ट से भेजें या फिर रजिस्टर्ड डाक से भेजें, ये दो ही ऑप्शन आपको चूज करने हैं। इसके अलावा किसी तीसरे ऑप्शन के तरफ न जाएं। आपको पूरा करके भेज देना है। इस तरह से भेजना है कि जो अंतिम तिथि बताई गई है आवेदन पत्र में या Notification में, उस अंतिम तिथि के पहले वो निर्धारित समय यानी कि शाम 5 बजे से पहले पहुंच जाए। तो ये पूरी जानकारी थी आपके लिए इस विज्ञापन को लेकर के। इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप चैनल पर बने रहिए। हम आपसे फिर मुलाकात करेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।